तो hey guys welcome back to my YouTube channel technical Shailendra. दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे irctc e wallet को लेकर। कई लोग परेशान हैं irctc e wallet में जो हमारे पैसे है उस पैसे को अपने बैंक अकाउंट में कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं या फिर e wallet में पैसे कैसे ऐड कर सकते हैं। काफ़ी लोगों को ये प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है। तो आज के वीडियो में इसी के बारे में हम बात करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। IRCTC rail connect app open करना है। ओपन करने के बाद लॉगिन पे क्लिक करना है। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद जो आपके पास IRCTC ID है सिंपल टाइप करना है। इसके बाद पासवर्ड फिल करना है, इसके बाद कैप्चर फिल करना है, इसके बाद लॉगिन करना है। तो मैंने ऑलरेडी पहले से ही पासवर्ड फिल करके रख चुका हूँ। तो यहाँ पर सिंपल मैंने यूजर आईडी फिल कर दिया हूँ। इसके बाद फोर डिजिट का पिन सेट करना है। इसके बाद यहाँ पे कैप्चर फिल करना है। इसके बाद लॉगिन पे क्लिक करना है। जैसे ही लॉगिन पे क्लिक करेंगे तो हमारा अकाउंट जो है वेरीफाइड होगा। इसके बाद IRCTC account login हो जाएगा। लॉगिन होने के बाद आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस देखने को मिल जाते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे होम पे क्लिक है। होम पे जैसे ही क्लिक होगा तो आपके सामने फर्स्ट में train ticket, flight ticket, bus ticket, hotel, काफ़ी सारे ऑप्शन यहाँ देखने को मिल जाएंगे। सेकेंड नंबर पे क्लिक करेंगे my account पे तो आप लोगों को यहाँ पे देख सकते हैं माई प्रोफाइल पे क्लिक करेंगे तो आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे किस नाम से आपने अकाउंट बना रखे हैं, date of birth, male female, email ID और मोबाइल नंबर। इसके बाद एड्रेस देखने को मिल जाएंगे। इसे हम बैक कर लेते हैं। इसके बाद सेकेंड नंबर पे एक देखने को मिल जाता है IRCTC e wallet, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जिसे हम यूज करने के तरीका बताने वाले हैं। तो यहाँ पे फर्स्ट में जब IRCTC e wallet पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप लोग आधार कार्ड या पैन कार्ड से रजिस्ट्रेशन नहीं किए होंगे तो, तो यहाँ पे आप लोग IRCTC e wallet में पैसे जो है ऐड नहीं कर सकते हैं किसी भी बैंक में। तो सबसे पहले आप लोगों को आधार कार्ड या पैन कार्ड से लिंक करना होगा। तो सिंपल आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे दो ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, आधार नंबर या फिर PAN card number. Aadhaar number से अगर लिंक करना है तो सिंपल यहाँ पे आपको आधार कार्ड पे जो नाम होगा वो टाइप करना है। इसके बाद यहाँ पे आधार नंबर डालना है। इसके बाद इस बॉक्स पे क्लिक करना है। इसके बाद सिंपल सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है। जैसे ही सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल फ़ोन पे एक ओटीपी आएगा। ओटीपी फिल करने के बाद आपको सबमिट पे क्लिक करना है। जैसे ही सबमिट पे क्लिक करेंगे तो आप लोगों को IRCTC account जो है वेरीफाइड हो जाएगा आधार कार्ड से, या फिर यहाँ से डायरेक्ट आप पैन कार्ड से भी वेरीफाइड कर सकते हैं। वेरीफाइड जब आप हो जाएंगे तब आप लोग बिल्कुल आसानी से IRCTC e wallet में पैसे ऐड कर सकते हैं और टिकट बुक कर सकते हैं। लेकिन काफ़ी लोग क्या करते हैं, टिकट बुक कर लेते हैं और उसमें पैसे भी ऐड कर लेते हैं। तो कई कई बार उसके वॉलेट में कुछ पैसे बच जाते हैं या फिर ट्रेन टिकट उसे कैंसिल कराना होता है किसी भी रीज़न की वजह से, और वो पैसे जो है IRCTC e wallet में रिफंड आ जाता है। तो उस पैसे को अपने अकाउंट में ट्रांसफ़र कैसे कर सकते हैं, काफ़ी लोग ये जानना चाह रहे थे। तो आप लोगों को मैं क्लियर बता दूं, IRCTC IRCTC की तरफ से कोई ऐसा ऑप्शन अभी नहीं दिया गया है जिससे कि आप लोग IRCTC e wallet में जो पैसे हैं वो अपने बैंक अकाउंट में डायरेक्ट ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो इसके लिए आप लोगों को सिंपल IRCTC rail connect app से आप लोगों को ट्रेन में टिकट बुक करके ही उस पैसे के यूज कर सकते हैं। यदि आप लोग चाहते हैं कि इस पैसे को बैंक अकाउंट पे ट्रांसफ़र करने का भी ऑप्शन दिया जाए तो आप लोग कमेंट कर सकते हैं। तो, तो बस आज के वीडियो बस इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना। तो दोस्तों मिलते हैं किसी और नेक्स्ट वीडियो में।